व्हाट्सएप I hope मेरे सारे ब्रदर अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे react JS interview series को कंटिन्यू करते हुए कि component कितने टाइप के होते हैं। हम लोगों ने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस करा कि भाई साहब component क्या होता है। आपको इंटरव्यू के अंदर क्वेश्चन करा जा सकता है कि component क्या होता है, इंपॉर्टेंट है। और ये भी क्वेश्चन करा जा सकता है कि भाई ये बताओ कि component कितने टाइप के होते हैं, ठीक है। अब सबसे पहले थोड़ा थोड़ी देखेंगे, उसके बाद में देखो प्रैक्टिकल तो करना ही करना है, इंपॉर्टेंट है ना प्रैक्टिकल भी, तो प्रैक्टिकल तो करना ही करना है। सबसे पहले थोड़ा थोड़ी क्लियर कर लेते हैं इस वीडियो के एंड ऑफ एंड जो भी आपकी क्वेरी है रिगार्डिंग component react के अंदर वो सारी क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। फिर भी आपको कोई डाउट आता है तो नीचे कमेंट कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना मेरे मोटिवेशन के लिए, ठीक है। तो अब मैं आपको लेके चलता हूँ डायरेक्टली पीपीटी पर। सो, अभी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो component. Component बेसिकली दो टाइप के माने गए हैं react js के अंदर। एक class based component होता है, एक function based component होता है। class based component को हम लोग स्टेटफुल component भी बोलते हैं और जो function based component होता है उसको हम लोग स्टेटलेस component भी बोलते थे, लेकिन अभी नहीं बोलते हैं। क्यों नहीं बोलते हैं? क्योंकि जो वर्जन था 16.8 वाला react का, उसके बाद में काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी आई जैसे हुक्स आए, उसके अंदर हम लोग स्टेट का यूज़ कर सकते हैं। हम लोगों ने देखा यूज स्टेट, अगर आप लोगों ने नहीं देखा react js वाली सीरीज़ तो देखना, उसके अंदर मैंने सारी चीज़ें बताई हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम लोग function based component के अंदर भी कर सकते हैं, जो चीज़ हम लोग पहले class based component के अंदर करते थे। और आज के टाइम में मोस्टली function based component का यूज़ करा जाता है, ठीक है। अगर आपको पता नहीं है स्टेट क्या है तो स्टेट तो वैसे तो मैं बताऊंगा आगे आने वाले वीडियो के अंदर और डीपली, लेकिन थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ। स्टेट मतलब एक सिंपल सा बिल्ट इन ऑब्जेक्ट होता है react के अंदर, एक ऑब्जेक्ट ही होता है react के अंदर जो क्या करता है, जो component का डेटा स्टोर करके रखता है, कुछ ऐसा समझ सकते हो, ठीक है। थोड़ी बात करते हैं कि class based component और क्या है, मतलब एक डेफिनेशन देख लेते हैं थोड़ी सी, ठीक है। ओके, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो class based component की डेफिनेशन लिखी गई है। A class based component is a JavaScript class that extend React component. The only required method in React component is the render method. इसके अंदर हम लोग बार-बार रेंडर मेथड का यूज करेंगे, प्रैक्टिकल करेंगे, तब हम लोग इसको और अच्छे से समझेंगे। वहीं पे हम लोग बात करें function based component की, तो function component is just a simple JavaScript function. एक जो जावास्क्रिप्ट का फंक्शन होता है, सिंपल हम लोग एक फंक्शन डिफाइन करते हैं, कॉल करते हैं, वो वाला सिस्टम होता है function based component का react के अंदर। It accepts the data in the form of props and return the React element.
ये क्या करता है, रिटर्न करता है react एलिमेंट को, और डेटा किस फॉर्म में लेता है, props के फॉर्म में डेटा को स्टोर करके रिटर्न करता है क्या, react एलिमेंट को। सिंपल से मैंने क्लास की वर्ड की और इसके अंदर class based component की मैंने इसके अंदर एक सिंपल सी डेफिनेशन और डाल दी है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। Various the class component will be created using the class keyword and it extends the React component to make the class as a React component। ठीक है, मुझे पता है थोड़ा ये चीज़ आपको अगर बिगिनर हो तो समझ में नहीं आई होगी, नहीं तो आपको ने कभी ना कभी टॉपिक देखे हैं तो आपको आई गई होगी। अब प्रैक्टिकल करते हैं और डाउट आपका क्लियर करते हैं, जो भी आपके डाउट है, सिंटेक्स क्या होता है, किस तरीके से इन चीज़ों को रेंडर करवाते हैं, सारी चीज़ें प्रैक्टिकल के अंदर देखते हैं। तो आपको लेके चलता है सबसे पहले वी एस कोड के अंदर। राइट, सो अभी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो अपना वी एस कोड यहाँ पे प्रॉपर ओपन हो चुका है। सबसे पहले मैं मेरी ऐप को रन करूँगा और उसके लिए मुझे लिखना पड़ेगा सबसे पहले एन पी एम और स्टार्ट। अब जैसे मैंने एन पी एम स्टार्ट लिखा तो थोड़े से टाइम के बाद में क्या होगा, मेरी ऐप रन होना स्टार्ट कर देगी। ठीक है, सोर्स के अंदर आपको लेके चलता हूँ, इंडेक्स डॉट जेएस के अंदर लेके चलता हूँ, कुछ खास नहीं है, मतलब ब्लैंक पेज दिखाई देगा, कोई बड़ी चीज़ अपने को यहाँ पे नहीं दिखाई देने वाली है। फिर भी इसका थोड़ा वेट करते हैं। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो हमारी ऐप प्रॉपर रन हो चुकी है, वेब पे कंपाइल्ड सक्सेसफुली यहाँ पे लिख के आ चुका, ब्लैंक पेज दिखाई दे रहा था जैसे मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में। ठीक है, अब देखो सबसे पहले यहाँ पे कुछ डेटा डालते हैं, जैसे मुझे यहाँ पे दिखाना है हेलो वर्ल्ड, तो यार बहुत ही सिंपल है, कोई बड़ी चीज़ तो है ही नहीं। सबसे पहले मैं I M R type करूँगा। I M R, I M R का मतलब क्या है, मतलब import कर रहा हूँ मैं react को कहाँ से, react से। ठीक है, ओके जी, ऑल राइट, ये एल कहाँ से आ गया, ठीक है। I M R D type करूँगा, इसका मतलब है react डोम को मैं कहाँ से import करना चाहता हूँ, react डोम से। और मुझे चीज़ें पता ही है मैं क्यों कर रहा हूँ और आपको भी पता है मैं क्यों कर रहा हूँ। अगर आप लोग react JS interview series को देख रहे हो तो आपको ये चीज़ पता ही है कि भाई react कहाँ से import करना है, react डोम क्या होता है। ठीक है, अगर आपको नहीं पता है तो आप लोग react js वाली सीरीज़ को फॉलो कर सकते हो, जहाँ पे मैंने एक एक चीज़ बता रखी है, ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी उस वाली सीरीज़ के अंदर। ये तो basically react JS interview series चल रही है ना हमारी, तो यहाँ पे react डोम सबसे पहले मैं रेंडर मेथड का यूज़ करूँगा इसके साथ, और यहाँ पे सबसे पहले मुझे दिखाना होता है एलिमेंट, उसके बाद मुझे कहाँ पे दिखाना वो चीज़ पास करनी होती है। तो सबसे पहले मुझे एक एच वन पास करना पड़ेगा इसके अंदर, और एच वन इस तरीके से आ क्यों नहीं रहा भाई साहब, एक एच वन आ जाओ, और यहाँ पे भी एक एच वन पास कर दूंगा मैं। ठीक है, इसके अंदर कुछ एक सिंपल सा डेटा डाल देता हूँ मैं, एक सिंपल सा टेक्स्ट डाल देता हूँ, लिख देता हूँ हेलो और वर्ल्ड, सिंपल। ठीक है, इस तरीके से। और यहाँ पे आके मैं लिख देता हूँ डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट इस तरीके से, और dot get element by ID, और आईडी मेरी रूट है। रूट क्या है? रूट बेसिकली एक आईडी है, और ये आईडी क्या करती है? ये आईडी बेसिकली रेंडर करवाती है मेरे एलिमेंट को। ये आईडी कहाँ पे मिलेगी? ये जो पब्लिक वाली डायरेक्टरी होती है इसके अंदर इंडेक्स डॉट एच टी एम एल होती है, वहाँ पे div I D equals to root होती है, ठीक है। ये जब जब पॉपुलेट होगी, जब जब मेरा यहाँ से जावास्क्रिप्ट कॉल होगा और मुझे ये जितने भी एलिमेंट है वो यहाँ पे रेंडर होते हुए दिखाई देंगे। सबसे पहले एक काम करते हैं, इसको दिखाते हैं। तो देखो हेलो वर्ल्ड यहाँ पे लिख के आ चुका है, इसमें किसी को कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए, सबसे पहली बात तो यही है, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं सिंपल सा एक काम करता हूँ, मैं एक class based component बनाना चाहता हूँ। तो देखो बहुत सारे तरीके हैं, आप लोग डायरेक्टली यहाँ पे फाइल बनाओ class based component की एक, और मतलब जो भी आपको component बनाना है उस वो का एक सिंपल सा फाइल बनाओ, यहाँ पे अपना कोड लिखना स्टार्ट कर दो। लेकिन हम लोग थोड़ी तौर तरीके से करेंगे। तौर तरीके का मतलब यहाँ पे सबसे पहले एक डायरेक्टरी बनाएंगे, उसके अंदर फाइल बनाएंगे, वहाँ पे कोड करेंगे ताकि चीज़ें मेंटेन रहें, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले components करके यहाँ पे इस तरीके से डायरेक्टरी बनाऊंगा, ठीक है, फोल्डर बनाऊंगा यार मैं एक सिंपल सा। ओके जी, बहुत ही बढ़िया। ये कहाँ पे जा चुका है, यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, सबसे पहले मैं लिखूंगा एक क्लास, मतलब एक class based component बनाना चाहता हूँ, ठीक है। तो मैं क्लास और मतलब ज़रूरी नहीं है मैं ये नाम डाल रहा हूँ वही आप डालो, लेकिन एक चीज़ इसमें मेन है और वो चीज़ ये है कि जब भी आप लोग चाहे class based component बनाओ चाहे function based component बनाओ, जो लेटर आप लोग लिख रहे हो फाइल का, जो आप लोग टेक्स्ट लिख रहे हो, जो आप फाइल का नाम डाल रहे हो, उसका जो फर्स्ट लेटर है, जो फर्स्ट है ना, उसको आपको कैपिटल रखना है, बाकी सारे स्मॉल कर दो, ठीक है, ये चीज़ है। तो क्लास, और मैं इस तरीके से क्लास कॉम्प नाम से एक फाइल बना रहा हूँ, क्लास कॉम्प और डॉट जे एस। अब आप जे एस भी रख सकते हो, जे एस एक्स भी रख सकते हो, it's totally up to you, जो भी आपको रखना है वो रख लो। मैं एक सिंपल सा जे एस नाम से फाइल बना रहा हूँ, ठीक है, इस तरीके से। अगर आप लोग JSX इसका एक्सटेंशन प्रोवाइड करते हैं ना तो भी कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं होती, सब काम अच्छे से होता है यहाँ पे, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। अब मैं सबसे पहले क्या करूँगा, इसके अंदर आके मैं लिखूँगा import, यहाँ मुझे लिखना पड़ेगा, इसके अंदर आके मुझे लिखना पड़ेगा I am R, इसका मतलब है मैं import react फ्रॉम react करूँगा, ठीक है। आपको स्टार्टिंग में मैंने बताया था। उसके बाद में मुझे सिंपल सा सिंटेक्स पता होना चाहिए कि भाई class based component का सिंटेक्स क्या होता है। अगर मुझे कोई क्लास component क्रिएट करना है तो मुझे क्या-क्या लिखना पड़ेगा। सबसे पहले आपको लिखना पड़ता है क्लास कीवर्ड, ये आपको लिखना ही लिखना पड़ता है जब आप लोग class based component क्रिएट करते हो react js के अंदर, ठीक है। इंटरव्यू के अंदर सारी चीज़ें पूछी जा सकती है, बहुत ही बारीकी से आपका इंटरव्यू लिया जा सकता है। इस तरीके से मैं आपको चीज़ें बता रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद में आपको क्या लिखना है, उस वाले component का नाम डालना है, मतलब आपके component का नाम क्या होने वाला है। तो मेरी component का नाम क्या होगा, जो क्लास कॉम्प है यही होगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सिंपल डाल देता हूँ क्लास, और मुझे सिंपल क्या लिखना पड़ेगा, मुझे सी कैपिटल क्लास और कॉम्प इस तरीके से लिखना पड़ेगा। फिर मुझे एक्सटेंड्स, एक्सटेंड्स करवाना पड़ेगा। एक्सटेंड्स का मतलब क्या है, अगर आप लोग सी प्लस प्लस में कभी भी गए हो गलती से तो वहाँ पे आप लोगों ने इनहेरिटेंस वाला टॉपिक देखा होगा, और इनहेरिटेंस के अंदर हम लोगों ने देखा है कि भाई इनहेरिटेंस कितने टाइप के होते हैं, single, multiple, multi level, hierarchical, hybrid, बहुत सारे टाइप है इनहेरिटेंस के। तो वहाँ पे क्या होता है, एक क्लास किसी दूसरी क्लास को इनहेरिट करती है, तो हमने वहाँ पे एक्सटेंड प्रॉपर्टी का यूज़ करा था, है ना, करा था ना। तो वो सेम चीज़ यहाँ पे है। ऐसा समझ लो कि क्लास component एक component है जो इनहेरिट कर रहा है, मतलब मैं react डॉट component इस तरीके से कोई एक लाइब्रेरी है कुछ भी यहाँ पे है, उससे मैं क्या कर रहा हूँ, इस क्लास component को यहाँ पे मैं लेके आना चाहता हूँ। तो react component आपको इस तरीके से यहाँ पे रखना ही रखना है, इस तरीके से आप लोग कर सकते हो इसके अंदर, ठीक है, इस तरीके से आप लोग यहाँ पे कर सकते हो। इसके बाद में आपको क्या करना है, उसके बाद में आपको एक सिंपल सा, मैंने आपको पीपीटी के अंदर दिखाया था कि भाई क्या होता है। सबसे पहले आपको इसके अंदर जब आप लोग class based component क्रिएट करोगे तो उसके अंदर आपको रेंडर मेथड क्या होता है का यूज़ करना ही करना पड़ेगा। तो उसके लिए मुझे बार बार यहाँ पे रेंडर मेथड यूज़ लगने वाला है इसका, तो यहाँ पे मुझे इस तरीके से इसको रखना पड़ेगा, ठीक है, इस तरीके से मुझे यहाँ पे इसको रखना पड़ेगा। उसके बाद मुझे जो चीज़ रिटर्न करनी है, जो भी चीज़ मुझे रिटर्न करनी है वो मैं रिटर्न कर सकता हूँ आराम से। जैसे मुझे मान लो कि एक एस टू रिटर्न करना है, एच टी एम एल का एक एस टू रिटर्न करना है और मुझे इसके अंदर डालना है कि my name is Ankit Jangid, इस तरीके से, ठीक है, मुझे ये डालना है। अब जैसे मैं सेव करूँगा तो कुछ खास नहीं होगा, कुछ फ़र्क नहीं है, क्योंकि ये एक पड़ोसी फाइल है, क्लास कॉम्प डॉट जैसे एक पड़ोसी फाइल है, और अपना जो मैन इंडेक्स डॉट जैसा वो ये है। अपने मैन इंडेक्स डॉट जेएस को पता ही नहीं है कि भाई साहब क्लास कॉम्प डॉट जेएस एक फाइल है जो एग्जिस्ट कर रही है कहीं ना कहीं। तो अपने को क्या करना पड़ता है, जो भी हमने component बनाया ना, इसको हमको एक्सपोर्ट करना पड़ता है। अब एक import होता है, एक एक्सपोर्ट होता है, उन चीज़ों के बारे में भी बारीकी से बात करेंगे, लेकिन वो बाद में बात करेंगे जब उस टॉपिक तक हम लोग जाएंगे। अभी के लिए आप लोग ऐसा समझ लो कि कोई सामान है उसको मुझे एक्सपोर्ट करना कहीं पर, ठीक है। तो मान लो कि मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ export default, ठीक है, और यहाँ पे जो component है उसका मैं नाम प्रोवाइड कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ सिंपली क्लास और कॉम्प, बस, ठीक है, इस तरीके से। तो export default क्लास को मैंने यहाँ से इस component को एक्सपोर्ट कर दिया। अब मुझे उसको import करना है जहाँ पे मुझे यूज़ करना है, सिंपल। तो इसको मैं सेव करूँगा और मैं इंडेक्स डॉट जेएस के अंदर जाऊँगा। मान लो कि मुझे यहाँ पर इसको import करना है, मुझे यहाँ पर उस वाले component को यूज़ करना है। अभी के लिए आपको कुछ आउटपुट नहीं दिखाई देगा। मैं एक काम करता हूँ, अभी हेलो वर्ल्ड ही आपको दिखाई देगा, आपको दिखा देता हूँ मैं, देख सकते हो हेलो वर्ल्ड ही दिखाई दे रहा है क्योंकि हमने जो चीज़ रखी है वो इस वाली फाइल के अंदर रखी है। तो अब इसको अपने को import भी तो करना पड़ेगा, दिखाना है तो। तो हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले यहाँ पे लिखेंगे import क्या क्या import करना मुझे क्लास कॉम्प नाम से एक component है वो import करना, तो आप लोग लिखो क्लास कॉम्प। देखो ऑटोमेटिक जैसे आप लोगों ने ये लिख के एंटर करा तो क्या हुआ, क्लास कॉम्प फ्रॉम components और क्लास कॉम्प, इस तरीके से मतलब component के अंदर एक फाइल एग्जिस्ट कर रही है क्लास कॉम्प नामक, उसको import कर लो। अब आप यूज़ कर सकते हो इसको। यूज करने के लिए मैं सिंपल एक बार हेलो वर्ल्ड हटा देता हूँ, ठीक है। और मैं आपको दिखाना चाहूँगा इस तरीके से आके इसको हटा दो। ये बेसिकली सेल्फ क्लोजिंग टैग होता है, आप लोग इसको सेल्फ क्लोजिंग टैग बोल सकते हो। यहाँ पे मैं उस वाले component का नाम डालूंगा, तो मैं लिखूंगा सिंपली क्लास और कॉम, बस इतना ही करना है और कुछ करना ही नहीं है। सेव कर दो। अब जैसे आप लोग यहाँ पे इसको सेव करोगे और आप लोग यहाँ पे चलोगे इस वाले पेज के अंदर यहाँ पर, तो जैसे मैंने पेज को रिफ्रेश करा तो आप लोग क्लियर देख सकते हो my name is Ankit Jangid. कैसा लग रहा है? My name is Ankit Jangid कहाँ से आया? क्लास कॉम्प के अंदर। मैंने मतलब एक क्लास component बनाया जिसके अंदर मैंने एक रिटर्न करा, ये जो एच टी एम एल जैसा दिखने वाला टैग है, इसको हम लोग बेसिकली JSX बोलते हैं। JSX हम लोगों ने ऑलरेडी समझा है क्या होता है। और इस, इस क्लास component के अंदर क्या करना होता है, ये जो रेंडर मेथड होता है ये बार बार अपने को यूज करना ही करना पड़ता है, ठीक है। तो इसके टेंशन मतलब आप लोग लेना या आपको लिखना ही पड़ेगा। तो कुछ इस तरीके से एक सिंपल सा एग्जाम्पल है class based component का, और एक सिंपल सा सिंटेक्स भी आप लोग इसको बोल ही सकते हो, ठीक है। अब वहीं पे हम लोग बात करें function based component की, तो मोस्टली यूज़ किया जाता है डेवलपर्स के द्वारा function based component industry के अंदर। ऐसा नहीं है कि class based component use नहीं करा जाता, इसका तो कोई रोल ही नहीं होता है, इसका भी रोल होता है, लेकिन mostly function based component use करना सिखाया जाता है और उसी का यूज करा जाता है आगे। तो मैं एक काम करूंगा, सबसे पहले उसका भी आपको एग्जांपल दिखाना चाहूँगा। वैसे हमने देख चुका उसका एग्जाम्पल, लेकिन ये जो हमारा क्लास कॉम्प है उससे बहुत ही सिंपल रहने वाला है, इतना कुछ करना ही नहीं पड़ेगा, बहुत ही कम कोड के अंदर अपना काम हो जाएगा। तो मैं काम करता हूँ, सबसे पहले एक नई फाइल क्रिएट करता हूँ मैं इसके अंदर, ठीक है। और अब मैं एक, आपको पता है जब भी हम लोग component क्रिएट करते हैं तो उसका जो फर्स्ट लेटर होता है फाइल का वो मस्ट बी ऑलवेज कैपिटल, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ सबसे पहले फंक्शन, मुझे यू कैपिटल नहीं लिखना है, इस तरीके से function F U N C T I N function और कॉम्प इस तरीके से डॉट जे एस, ठीक है, कुछ इस तरीके से। अब जो भी हम लोग सिंपल जावास्क्रिप्ट के अंदर एक सिंपल सा फंक्शन डिफाइन करते थे वैसा का वैसा यहाँ पे आपको रखना है। जैसे मैं यहाँ पे लिख दूंगा एक सिंपल सा फंक्शन कीवर्ड, और फंक्शन कीवर्ड के आगे मैं फंक्शन का आ, नाम डाल दूंगा, मतलब जो component अपना उसका मुझे नाम डालना है, यही सिंटेक्स है इसका। आप लोग यहाँ पे लिख सकते हो फंक्शन और कॉम्प, ठीक है, इस तरीके से आप इस तरीके से यहाँ पे पास कर सकते हो। इसके अंदर आप सिंपल रिटर्न कर दो बस, और कुछ नहीं करना है, रिटर्न कर दो। जैसे मैं एक एच फोर रिटर्न करता हूँ, मैं लिखता हूँ क्या लिखूँ मैं, मैं क्या लिखूँ, मैं इस तरीके से लिखता हूँ कि Five plus, all right, five plus five, इस तरीके से सिंपल सी मैंने एक्सप्रेशन सेट कर दी। और यहाँ पे लिख देता हूँ मैं टोटल और टोटल इज़, ठीक है, इस तरीके से सेव करता हूँ मैं। और एक्सपोर्ट अपने को करना ही पड़ता है क्योंकि अपने को बताना पड़ेगा ना कि ये एक फ़ाइल है, इसको प्रेजेंट करो, इसको डिस्प्ले करो, इसको रेंडर करो आओ। तो उसके लिए मुझे लिखना पड़ेगा सबसे पहले एक्सपोर्ट और फंक्शन और कॉम्प, हमारे फंक्शन का नाम। आप लोग यहाँ पे export default यूज़ कर सकते हो, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है। सेव कर दो। कितना कम कोड है, कितना स्वीट कोड है। अब जैसे मैं इंडेक्स डॉट जेएस के अंदर चलूँगा, मुझे सबसे पहले इसको import करना पड़ेगा। import करने के लिए मुझे लिखना पड़ेगा फंक्शन का नाम, फंक्शन कॉम्प, इस तरीके से। अब आप बताओगे मुझे मल्टीपल अगर एलिमेंट्स यहाँ पे रेंडर करने हो तो मैं किस तरीके से करूँ। एक काम करता हूँ, मैं इसको इस तरीके से react सिंथेटिक शुगर फॉर्मेट के अंदर मैं पास कर सकता हूँ इसको। और यहाँ पे सबसे पहले तो मेरा क्लास कॉम्प हो जाएगा, उसके जस्ट नीचे मैं क्या पास कर दूंगा, उसके जस्ट नीचे मैं पास कर दूंगा अपना क्या, फंक्शन कॉम्प, ठीक है। तो इस तरीके से मैं यहाँ पे फंक्शन और कॉम्प पास कर दूंगा, सेव करूँगा इस तरीके से। और एक बार इसको देखते हैं तो आप लोग देख सकते हो टोटल इज टेन यहाँ पे लिख के आ चुका है। ये हमारा सिंपल सा फंक्शन component है और ये class based component है, दोनों चीज़ें सेम ही है और थोड़ा इसमें फ़र्क भी होता है, ऐसा बात नहीं है, लेकिन ये ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला इंडस्ट्री के अंदर component है, function based component है, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि आप लोग यही चीज़ यूज़ करो, आप लोग जो मॉडर्न फंक्शन डिफाइन करते हैं वैसे भी आप लोग इसको लिख सकते हो। जैसे मैं कॉस्ट और फंक्शन कॉम्प इक्वल्स टू कुछ इस तरीके से आके और कुछ इस तरीके से रखूँगा तो भी कोड सेम ही है, ऐसा नहीं है कि आउटपुट कोई चेंज होगा, बिल्कुल सही होगा। अगर मैं आपको यहाँ पे लेके चलूँ तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो टोटल इज टेन ही आ रहा है, ठीक है। और इसका आउटपुट ये आ रहा है class based component का, ये बेसिकली function based component का आउटपुट है और बस यही होता है। तो ये है हमारा सिंपल function based component और ये है अपना class based component. I hope इसके रिगार्डिंग किसी को क्वेरी नहीं होगी। अगर फिर भी आपकी कोई क्वेरी होती है तो नीचे कमेंट कर देना। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys watching this video, bye bye.